ना पूरी, ना कचौरी और ना ही समोसा। आज हम ये टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार करेंगे जो आप सभी को काफ़ी पसंद आएगा। आप इसे चाहें तो कहीं घूमने जा रहे हैं तो आप पैक करके ले जा सकते हैं। सुबह, दोपहर, शाम किसी भी टाइम इसे बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर एक बड़ा बाउल लेंगे और तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू ले लेंगे और कद्दूकस करके हमें उन्हें तैयार कर लेना है। आप चाहें तो हाथों से भी इसे फोड़ कर रेडी कर सकते हैं, पर आपको ध्यान रहे कि इसमें बिल्कुल भी आलू की गांठें नहीं होनी चाहिए। और ये लीजिए, आलू हमारे घिस कर रेडी हो गए हैं। अब मैं ले रही हूँ एक छलनी, इसके ऊपर मैंने डाल दिया है दो कप गेहूँ का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर मैदा भी ले सकते हैं या फिर आप आधा गेहूँ का आटा या फिर आधा आप मैदा भी लेकर के दोनों मिक्स करके बना सकते हैं। नमक डालेंगे एक चम्मच, बड़ा वाला डाल रही हूँ। कसूरी मेथी एक चम्मच, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और जो धनिया है आप सिर्फ इसके पत्ते पत्ते बारीक काट करके ही इसमें डालिए। एक चम्मच जाएगा इसमें हरी मिर्ची और अदरक का दरदरा पिसा हुआ इस तरह का पेस्ट, चिली फ्लेक्स एक चम्मच जाएगा। एक से डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ वाइट वाले तिल। ये तिल मेरे भुने हुए हैं तो बस वही डाल रही हूँ। दो चीज़ क्यूब लेंगे अमूल वाली और बस उसको भी इस तरह से घिस करके हमें उसी बाउल में ऐड कर देना है। और ये लीजिए हमारी चीज़ भी घिस कर रेडी हो गई है। अब हम क्या करेंगे, हाथ की सहायता से जैसे आप आटा गूंदते हैं वैसे इसको इस तरह से मिला लीजिए और सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लीजिए। जैसा आप पूरी का बनाते हैं पराठे का, बस ऐसे ही थोड़ा सा सख्त आटा आपको बनाकर तैयार कर देना है। अगर आपको लग रहा है कि इसमें पानी की ज़रूरत पड़ रही है तो आप थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डाल सकते हैं, नहीं तो आलू और चीज़ से ही हमारा इस तरह का आटा लग करके रेडी हो जाएगा। ये देखिए अभी हमारा आटा लग करके रेडी हो गया है। इसे मैं ढककर कम से कम 10 मिनट रेस्ट दे दूँगी। अभी 10 मिनट हो गए हैं, हमारे आटे ने भी रेस्ट कर लिया है। तो अभी हम इसको एक बार थोड़ा सा मसाज देते हुए इस तरह के हमें छोटी-छोटी लोइयां बनाकर तैयार कर लेनी है। जैसे रोटी पराठा बनाते हैं बस उतना ही, ज़्यादा मोटा भी नहीं पतला भी नहीं, उसी तरह की आपको लोई बना लेनी है। अब जिस पर आप रोटी पूरी बेलते वही हम ले लेंगे चकला, और जो चकला और बेलन है उसको थोड़ा सा आपको ग्रीस कर लेना है। तेल से आप ग्रीस कर लीजिए और रोटी के जैसा बड़ा इसे बेल कर रेडी कर लीजिए। आप इसमें सूखा आटा ना लगाइए, इस तरह से ही आप बेल लीजिए इसे जैसे मैं बेल रही हूँ। और अब ले लीजिए एक कटर, जिससे आप पिज़्ज़ा काटते हैं, बस वही कटर ले लीजिए और इसे चौकोर हमें काट लेना है, यानी इसके एजेस काट लेने हैं। और जो हमारा ये बचा हुआ आटा है इसको आप जब दूसरा नाश्ता बनाएंगे तो उसमें ऐड कर लीजिए। और इस तरह के हमें चार पीस कर लेने हैं।
आप और भी कोई भी इसके साइजेस बना सकते हैं। और यहाँ पर मैंने तेल गरम होने रख दिया था। जैसे ही तेल गरम मीडियम हो जाएगा, हमें एक जो हमारा पफ है, chilli cheese puff आज हम बनाकर तैयार करेंगे। इसका हम नाम दे रहे हैं। ये जो नाश्ता है काफ़ी टेस्टी बनेगा। और इसमें आप एक साथ सारे मत डालिए, थोड़ा थोड़ा एक एक दो दो ही डालते हुए इस तरह से आप फुला दीजिए। जैसे आप पूरी फुलाते हैं ना, बस ऐसे तरह ही बहुत आसानी से ये फूल कर रेडी हो जाएगा और ये बहुत काफ़ी सबको पसंद आएगा। और आप मुझे ज़रूर बताइए कि जो आप आज की जो मेरी वीडियो है, आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं। आप इस तरह से कलची को चलाते हुए गैस का फ्लेम आप यहाँ पर मीडियम पर ही रखिए। और ये देखिए, एक पफ हमारा बनकर रेडी हो गया है। मैं आपको और भी दिखाती हूँ, ये बहुत आसानी से सिक कर रेडी हो जाएँगे। गैस का फ्लेम आपको हाई पर नहीं रखना है, बस आपको एक पफ डालना है और इस तरह कलची से इसे फुला देना है। सारे पफ आपके फूले फूले बन करके रेडी हो जाएँगे। आप चाहें तो इसे पूरी भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से आप ज़रूर बनाइए इस नाश्ते को। और ये लीजिए, ये भी मेरे सिक गए। इस तरह से ही मैं सारे पफ्स बनाकर तैयार कर लूँगी। ये देखिए, सारे हमारे फूले फूले chilli cheese puff बनकर रेडी हो गए हैं। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए, और ये तेल को भी ऑब्ज़र्व नहीं करते हैं। अब हम इस, मैं इसको आपको प्लेट में लगा करके दिखा दूँगी। आप इसे ज़रूर बना करके एंजॉय करें। अभी गर्मियाँ आ रही हैं तो आप बच्चों की छुट्टियाँ भी चल रही हैं तो आप इस तरह से इस नाश्ते को बना करके दे दीजिए। और गेहूँ के आटे से बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। और ये आप किससे खाएँगे? आप इसको ग्रीन चटनी से भी खा सकते हैं, पर अभी ये कच्ची कैरी आ रही है मार्केट में तो आप मीठी चटनी बनाते तो होंगे ही। बस उसी से आप इसे बना करके एंजॉय करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने इसके ऊपर गार्निश के लिए ये डाल दिया है, हरा धनिया और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर दी है। तो फिर आज की ये हमारी chilli cheese puff बन करके रेडी हो गए हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को आप मेरे सब्सक्राइब कर लें और नीचे बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो मिलते हैं ऐसी ही नई और यूनिक नेक्स्ट रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thank you.